Hey guys, welcome back to Power Drag आज के टाइम में ऐसा कौन होगा जो 10 लाख रुपे के अंदर एक प्रीमियम हैजबेक को पर्चेस करना ना पसंद करता हो क्योंकि प्रीमियम हैजबेक एक ऐसा सेग्मेंट है जिसमें आपको इसपेस बहुत अच्छा मिलता है प्रैस भी ठीक ठाक मिलता है और फीचर तो अल्टिमियम लेवल के मिलते ही है तो 6 नई प्रीमियम हैजबेक इडिया में लाउंच होने वाली है कुछ तो 2-3 महीने में लाउंच हो जाएगी और कुछ 2020 के एंड तक लाउंच हो जाएगी तो चलिए आज बात करते हैं इन 6 प्रीमियम हैजबेक के बारे में आज की लिस्ट की नंबर फर्स्ट कार है किया पिचानतो तो कईज आप सभी लोगों को पता है किया की सेल्टोस इंडिया में इतनी जबरदस तरीके से मशूर हुई और वहीं कारनीवल इतनी कोई खास मशूर नहीं हुई तो किया का अगला टार्गेट है कि वो अपनी पिचानतो एक प्रीमियम हैजबेक वाले सेग्मेंट में उतारे जो कि राइवल करेगी मारती सुजू की श्विफ्ट जैसी कार के साथ और काफी बढ़िया तरीके से वो इस वाले सेग्मेंट में भी अपनी इस कार को सेल कर सके तो गयाज इस कार के अंदर किया आप लोग को काफी सारी चीज़े फर्स्ट निल सेग्मेंट देगा जैसे कि इसमें आपको चार इंजन आप्शन मिलेंगे और उसी के साथ ये फर्स्ट यूवो कनेक्टिड कार होगी दूसरी चीज़ इस कार के अंदर आप लोग को इलेक्रोनिक संरूफ भी देखने के लिए मिल जाएगी तो ये अपने सेग्मेंट में पहली कार होगी जिसमें संरूफ आईगी हाला कि आई 20 में आने वाली है मगर वो आई नहीं है तो आपको इसके अंदर संरूफ देखने के लिए मिल जाएगी और इसको लॉंच जो करा जाने वाला इसकी लॉंचिंग डेटर लगबग 2021 के फर्स्ट क्वाटर तक इस कार को किया सोच रहे कि वो इंडिया में लॉंच कर दे इंजिन की बात करी जाए तो इस कार के अंदर आप लोगो को सबसे पहला वैल्ली फॉर मनी इंजिन मिलेगा 1.0 लिटर 3 सिलेंडर नॉर्मल इंजिन है तो आपको इस थोड़ा कम प्रैज में मिल जागा लगबग 70 होस्पावर निकाल देता है दूसरा कार के अंदर 1.2 लिटर 4 सिलेंडर पैट्रोल इंजिन थर्ड कार के अंदर 1.0 लिटर 3 सिलेंडर टर्बो चार्ज पैट्रोल इंजिन फॉर्थ कार के अंदर आप लोगो को 1.2 लिटर डीजल इंजिन देखने के लिए मिल जाएगा तो guys अब आप अपने हिसाब से कोई भी engine ले सकते हैं 5-speed की manual plus automatic transmission car में देखने के लिए मिलेगी काफी ज़्यादा advanced features इस car के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगे जैसे कि मैं बता चुका हूँ आपको car के अंदर sunroof मिलेगी और lights के बारे में अगर बात करें तो इसके अंदर आपको सारी LED lights मिलेंगा और फ्रेंड में LED projector headlamp interior में आपको steering mounted बहुत सारे controls देखने के लिए मिलेंगे और fully digital instrument console होने वाला है सबसे बड़ा infotainment screen होगा इस car के अंदर अपने segment में around 8-9 inches तक का और steering mounted control भी काफी सारे मिलने ही वाले हैं कार में एक बार ये अगर थोड़ा सा प्राइजिंग की तरफ हम नदर डाले तो इस car की लगबग जो प्राइजिंग रहने वाली है 5 लाख रूपे से लेकर 7 लाख रूपे या 8 लाख रूपे तक 1.0 लीटर का TGDI engine देखने के लिए मिलेगा जिससे आप लोग को 120 horsepower मिलेगी तो काफी ज़्यादा powerful लेने वाला है और वहीं अगर इस car के थोड़े और changes की बात कर जाएज तो इसके अंदर Hyundai ने काफी ज़्यादा red theme का use करा हुआ है आप लोग front देख लो, back देख लो, आपको bumper पे red color की scheme यूज देखने के लिए मिलेगी alloy wheels के उपर आप लोग को red color की मतलब finish देखने के लिए मिल जाएगी और जो आप इसके rear की lights देखेंगे उसके अंदर भी आप लोग को LED की finish देखने के लिए मिलने वाली है थोड़ा से एक बड़ी interior भी check out कर लो तो interior में आप लोग को इसके इस events के उपर red color की finishing देखने के लिए मिलने वाली है तो यह इस type के कुछ आपको normal news और इस news में difference देखने के लिए मिलेगा अगर इसके pricing के बात करे जाया तो कहीं न कहीं इसकी pricing में आप लोग को 50-60,000 रुपे का increment देखने के लिए मिलेगा normal news से तो यह उसे एक अलग हटके variant होने वाला है तो इसको जूंडे लॉंच करेगा अगले साल 2021 में और जो features बगर है बहुत सारे आपको same देखने के लिए मिलेगा नियोस वाले कोई भी फीचर एक कम नी मिलेगा सब कुछ वो सारी चीज़ सेम रहने वाली है आगे बढ़ते हैं लिस्ट है हमारी आज की next car की तरफ मारूती Suzuki XL5 तो गैस इस कार को मारूती बहुत ही जल्दी लॉंच कर देगा और इस कार को सेल करेगा नेक्सा क्योंकि एक प्रीमियम कार रहने वाली है वेगनार का एक अपग्रेड वर्जन होगा उससे ज़्यादा फीचर मिलेंगे और एक्स्टीर में भी आपको बहुत सारे चेंजिस नजर या रहे होंगे जैसे कि इस कार के अंदर काफी यूनिक डिजाइन के फ्रेंट की लाइट होंगी आपको देखने के लिए मिल सकता है बाकि अगर प्राइजिंग की बात करी जाए तो इस कार का जो प्राइज रहेगा लगबग पचास से साथ हजार रुपे इंक्रिमेंट आपको देखने के लिए मिलेगा नॉर्मल वेगनार के प्राइस से क्योंकि ये थोड़ी एक प्रीमियम कार होगी इंटिरियर का और वेगनार का लगबग लगबग सेम ही रहेगा मगर आपको इंटिरियर में डूल टोनी स्कीम देखने के लिए मिल जाएगी और बाकी आपका जो इंट्रुमेंट कंसोल है या फिर जो म्यूजिक सिस्टम है इन्फोटेन्मेंट इस्क्रीन है वो सारी चीज़ा आपको सेम देखने के लिए मिलेगी वही इसके अंदर आप लोगों को मार्ती सोजी की का स्मार्ट प्ले स्टूडियो देखने के लिए मिलेगा सेवन इंचिस तक का एंडो डॉटो और एपल कार प्ले वगएरा के साथ तो ये कुछ XL5 रहने वाली है जिसमा आपको R50 निंचे तक के अलोई वील भी देखने के लिए मिल जाएंगे जिनका डिजाइन वगएरा मुझे काफी बड़िया लग रहा है तो चलो आगे बटते लिस्ट के हमारी नेक्स्ट कार की तरफ Hyundai Elite i20 इस कार के लिए आप लोग बहुत जी जाएदा बेसाबर हो रहे हैं काफी लोगों के मेसेजिद आ रहे हैं कि यार i20 का बताओ i20 का बताओ तो भाई इस कार को लॉंच करने वाला i20 मुश्किल से दो महीने के अंदर अंदर इस कार को लॉंच कर देगा जैसे कि इस कार में अब आप लोगो 3 इंजन ओफर करने वाला Hyundai 1.0 लिटर टर्बो चार्ज पैट्रोल इंजन, 1.2 लिटर 4 सिलेंडर पैट्रोल इंजन, 1.5 लिटर 4 सिलेंडर टर्बो चार्ज डीजल इंजन transmission की बात करे जाये तो कार के अंदर आप लोगो 5-speed की transmission मिलेगी 6-speed की transmission मिलेगी और 7-speed की आपको DCT भी transmission देखने के लिए मिलने वाली है मलतलब dual case transmission जो कि इसके टर्बो पैट्रोल इंजन के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगी Automatic Transmission DCT वाली और बागी अगर इसके थोड़ी Pricing की बात करी जा है तो लगबग 6-6.5-6.5 रुपे से इसकी Pricing लेकर आप लोगो को 10-10-11.5 रुपे तक इसकी Pricing जा सकती है काफी सारे इसके अंदर First In Segment फीचर है जैसे कि इसके अंदर Electronic Sunroof R17 इंचिस तक के Alloy Wheel 10.25 इंचिस तक का इसका Infotainment Screen जिसके अंदर आप लोगो को बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे जैसे कि Blue Link Connectivity ये Connected Car होगी जो कि आप अपने Mobile Phone से Control कर सकेंगे और बागी अगर इसमे रियर पैसिंजर के Comfort की बात करो तो रियर पैसिंजर के लिए आप लोगो सेपरेट दो एस इवेंट देखने के लिए मिल जाएंगे प्लस आपको Armrest और दो Bottle Holder या फिर आप लोग कप Holder भी कह सकते हैं जो आपको Armrest के उपर ही देखने के लिए मिल सकते हैं तो कुछ इस टाइप की New I20 होने वाली है तो आप में से बहुत सारे लोग जो वेट कर रहे हैं इस कार के लिए तो थोड़ा सा और वेट कर लो बहुत ही जल्दी Hyundai launch कर देगा launch होते हैं आप लोग के लिए test drive प्लस review लाने की जुम्मेदारी मेरी है उसके लिए आप लोग को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को on करना पड़ेगा तो वो चीज़ आप लोग एक बारी on कर सकते हैं बाकि इस कार के अंदर आप लोग को shark fin antenna हो गया या फिर chrome garnish ये सारी features या ये सारी चीज़ आपको कार के अंदर देखने के लिए मिलने ही वाली है तो कुछ इस टाइप के i20 रहने वाली है आगे बढ़ते हैं लिष्ट में हमारी आज की next car की तरफ Honda Jazz Facelift तो गाइस Jazz का Facelift आने वाला है काफी टाइम से इसके जो sales figure है वो बहुत ही जादा down जा रहे है जिस वए से Honda को इसका Facelift लाना पड़ रहा है प्रैजिंग के बात करी जाए तो लगबख 7 लाक रूपे से लेकर 10 लाक रूपे तक इसकी प्रैजिंग रह सकती है और बागी इसके अंदर आपको changes तो बहुत ही सारे देखने के लिए मिलने वाले है अगर मैं फ्रेंट से बात करूँ changes की या फिर इसके थोड़ा side profile वगरा में तो फ्रेंट मैं आपको इसके अंदर LED DRLs, projector head lamp और फ्रेंट का जो bumper है वो भी redesign होने वाला है और उसी के सासा side profile में new design के इसके अंदर आप लोगो को alloy wheel देखने के लिए मिल जाएंगे एक बारी थोड़ा सा engines की तरफ नजर डालने तो 1.0 लिटर टर्बो चार्ज वी टेक पैट्रोल इंजन देखने के लिए मिलेगा इसके अंदर और उसके अलावा दो नॉर्मल इंजन तो आप लोगो जो मिलते है वो देखने के लिए मिलने ही वाले है इसपैशली टर्बो चार्ज इंजन उन लोगों के लिए जिनको 1-2 ड्राइव कार चाहिए एक्सलेरेशन करते ही कार से मतलब जबरदस्त वाला जिन लोगों को रिस्पांस पसंद है उन लोगों के लिए इंजन इसपैशली कंपनी ने डिजाइन करा है कुछ ऐसी आपको न्यू होंडा जैस देखने के लिए मिलेगी जैसा आप लोगों को भी नजर आया और बागी 1.2 लेटर का नॉर्मल 4 सिलेंडर पैट्रल इंजन और 1.5 लेटर का डीजल इंजन कार के अंदर आपको देखने के लिए मिली जाएगा मैनुल प्लस आटोमेटिक दोनों ही ट्रांसमिचन इस कार के अंदर आफर करी जाने वाली है B.A.6 कंप्लाइन इंजन रहने वाले हैं सारे न्यू के न्यू अब बाकि अगर मैं इसकी लाँच डेट की बात करूँ तो इस कार का जो लाँच डेट शेडियूल करा हुआ है वो होंडर ने शेडियूल करा है 2020 के एंड या फिर फैस्टिव सीजन पे भी लाँच इस कार को करा जा सकता है डिपेंड करता है कि इनका प्रोड़क्शन कब तक कंप्लीट होता है क्योंकि कोरोना वाइरस की वाईसे प्रोड़क्शन सभी कंपनी का रुग गया था तो जिस वाईसे अभी तक इस कार को लाँच नहीं करा गया है बाकि इसके इंटेर में आप लोग को थोड़े बहुत चेंजिस देखने के लिए मिल जाएंगे जैसे कि अब इसके अंदर आप लोग को जो इन्फोटेन्मेंट स्क्रीन उसका साइस थोड़ा सा बड़ा देखने के लिए मिलेगा और expected है कि आपको इसके अंदर digital instrument console भी देखने के लिए मिल जाए I think so कि digital मिलेगा उसका भी confirmation नहीं है बाकि आपको rear passengers के लिए separate event वगरा ये सारी चीज़े तो कार के अंदर देखने के लिए मिलने ही वाली है और जो इसकी next generation Honda जायज है जो face lift आने वाला है उसके अंदर आप लोग को एक्टे में new design के front grill देखने के लिए मिल जाएगी वहाँ पर आपको थोड़ा बहुत chrome finish भी देखने के लिए मिल सकता है बाकि interior में आप लोग को dual tone interior भी offer करेगा इस कार के अंदर Honda और आपके comfort level को increase करने के लिए कार के अंदर जो इसकी dimensions है उनके साथ कोई छेड़ानी नहीं करी जाने वाली है क्योंकि पहले से इस कार के अंदर space अच्छा है तो उस चीच को लेकर कोई पंगा नहीं होने वाला है तो ऐसी कुछ new Honda जयाज आने वाली है आगे बढ़ते हैं लिष्ट में हमारी आज की last car की तरफ किया की तरफ से आने वाली sonnet तो गाई यह कार जो है यह competitive करेगी हमारी इंडियन मार्केट की बहुत जबरदस्त कार के साथ मगर उससे पहले एक वाल इसका प्राइजिंग बता दो तो आप लोग इसकी प्राइजिंग काफी ज़्यादा बढ़िया लग सकती है तो किया की sonnet की जो प्राइजिंग रहेगी लगबग 6 लाक रुपे से लेकर 11 लाक रुपे 10 लाक रुपे तक रह सकती है और उसी के साथ अगर इसके में इंजिंग और जो प्राइजिंग और जो फीचर्स और लाँच डेट है उसके बारे में बात करों तो गाइज यह बहुत जबरदस्त कार हो सकती है अपने सेग्मेंट में क्योंकि यह कॉम्पेटीट करेगी नेक्सोन, XUV3OO, EcoSport या फिर वेन्यू इन गाड़ियों के साथ काफी जबरदस्त कार है वैसी सेग्मेंट के अंदर पहले से ही 4-5 गाड़ी आती है तो यह चटी गाड़ी किया अपनी Xonet को भी लाँच कर देगा तो इस कार के अंदर आप लोगों को इस तीन इंजन ओफर करे जाने वाले है 1.0 लिटर का 3-cylinder टर्बो चार्ट्स पैट्रल इंजन, दूसरा 1.2 लिटर 4-cylinder पैट्रल इंजन और तीसरा इस कार के अंदर 1.5 लिटर का डीजल इंजन 6-speed की manual प्लस, automatic transmission के साथ कार आपको ओफर करी जाएगी जहां तक है इस कार के अंदर भी आप लोगों को DCT देखने के लिए मिल सकता है DCT मिन्स dual class transmission जिससे कि आप लोगों की कार की reliability है, riding है, वो काफ़ी चदा smooth होती है और कार को चलाने में मज़ा आता है especially automatic cars के अंदर जब आपको gate shift होता है, वो जर्क महसूस होता है उस चीज को reduce करने के लिए हर कंपनी अपने कार के अंदर आप कोशिश कर दिए कि वो DCT transmission आप लोगो को offer कर सके बागी अगर थोड़े इस car के में features के बारे हम बात करो तो इसके अंदर आपको बहुत ही जबर्दस्त feature देखने के लिए मिलेंगे जैसे कि wireless charging, sunroof, leather wrapped steering wheel, leather wrapped gear knob या फिर काफी बड़े size का infotainment screen safety security के लिए भी car के अंदर आप लोगों काफी अच्छे features मिल जाएंगे ABS, EBD, reverse parking sensor, reverse parking camera और 360 degree camera जैसे feature भी इस car के अंदर आपको देखने के लिए मिल सकते हैं तो गाइस यह ता आज का कुछ वीडियो जबर्दस्त, must, बड़े बड़े आप लोगों को मैंने च्छे upcoming hatchback के बारे में बता है वीडियो अच्छा लगाओ तो please like कर देना, share कर देना, subscribe कर देना और bell icon को आप लोग on कर सकते हैं तो इस वीडियो को हमें पर उनको end करते हैं, signing off, प्रीत, bye bye